दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। आपको याद होगा बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पिछले चुनाव के दौरान जब बांग्ला में एक जुमला उछालती थी, खेला होबे, तो पूरा मैदान जो रैली का, चुनाव सभा का होता था, इतनी भीड़ अचानक बोल उठती थी, खेला होबे, और ये नारा गूंजने लगा था। एक तरह से भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध एक प्रतीकात्मक अनुगूंज अवाम की, उसको वो बटोरती थी अपने इस आह्वान से। लेकिन दोस्तों, खेला होए गए छे, खेला होए गए छे, खेला हो गया। अब ये नहीं मुझे मालूम कि किसने किया, ममता ने किया या भारतीय जनता पार्टी ने इस बार किया, लेकिन खेला तो हो गया। अब तक ममता बनर्जी जिस चीज से बच रही थी, और वो ये चीज थी कि अब उनके जो मंत्री हैं जिन पर भ्रष्टाचार के बहुत सारे आरोप रहे हैं, बहुत सारे, और उनमें कई ऐसे लोग हैं जिनकी सुनवाई कोर्ट में, कचहरी में होती रही है, जिनके खिलाफ तमाम तरह के मामले हैं। ऐसे लोगों को दुरुस्त करने, उनके मामलों को एड्रेस करने के बजाय एक तरह से ममता बनर्जी इंतजार करती रहीं। और ED ने partha chatterjee, उनके शक्तिशाली ताकतवर नेता, कैबिनेट मंत्री, इंडस्ट्री मिनिस्टर, उन पर छापेमारी के बाद उनको गिरफ्तार कर लिया गया है। लेटेस्ट खबर। अर्पिता मुखर्जी उनकी जो सहयोगी हैं, बहुत नजदीकी मानी जाती हैं, उनके घर पर छापेमारी में बताया जाता है ED के मुताबिक 20 करोड़ रुपए के कैश, कैश पकड़े गए हैं। अभी आंकड़ा कितना सही कितना गलत उसमें हम नहीं जाएँगे, लेकिन ED ने जो कहा वो हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। कुछ अन्य नेताओं पर भी यह सिलसिला चल रहा है कूच बिहार इलाके में, आगे और चल सकता है। तो क्या माना जाए कि ममता बनर्जी के साथ कुछ ऐसा घटित हो रहा है जो अब तक नहीं हुआ था? ममता बनर्जी के भतीजे पर और अन्य लोगों पर आरोप पहले भी लगे थे, लेकिन वो टकराती थीं, वो जूझती थीं, वो आरोप लगाती थीं कि उनके राजनीतिक तौर पे मजबूत होते जाने से परेशान बीजेपी और बीजेपी की सरकार उनके लोगों को फंसाना चाहती है। लेकिन अब छापेमारी के बाद जब ये स्थिति आई है, कैश पकड़ा जाना, गिरफ्तारी हो जाना, और पहले भी नेता कुछ गिरफ्तार हुए थे, हमें ये नहीं भूलना चाहिए।
तो मैं समझता हूं कि ममता बनर्जी के राजनीतिक जो फैसले हैं, राजनीतिक जो उनकी प्रैक्टिस है, कहीं ऐसा तो नहीं कि ये सारे घटनाक्रम उनको प्रभावित कर रहे हैं। और दोस्तों, अभी तक अगर देखा जाए तो दो बड़े घटनाक्रम। पहला घटनाक्रम क्या है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के इलेक्शन में ममता बनर्जी का ये कहना, जो यशवंत सिन्हा उनके अपने उम्मीदवार थे, उनकी पार्टी के थे, जिस पर संपूर्ण विपक्ष ने अपनी मुहर लगाई थी और विपक्ष ने उनको अपना नेता मान लिया कि वो हमारे उम्मीदवार रहेंगे। लेकिन ममता बनर्जी का एक बीच में बयान आया कि अगर बीजेपी ने उनसे मशविरा किया होता कि द्रौपदी मुर्मू जी को वो कैंडिडेट के तौर पे उतार रही है मैदान में, तो वो सोच सकती थी इनको समर्थन देने का। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि विपक्ष के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा को वो दरकिनार कर सकती थी, जो स्वयं उनकी पार्टी के और जो स्वयं उनके द्वारा प्रपोज्ड थे। ये उन्होंने इंडिकेशन दिया। इसकी व्याख्या अलग ढंग से भी की गई। लोगों ने माना कि चूंकि बंगाल में ट्राइबल वोट काफी हैं, कई रीजन्स ऐसे हैं जो ट्राइबल बेल्ट है, तो वहां के लोगों के बीच में अपनी लोकप्रियता को बनाए रखने के लिए उन्होंने एक ये एक तर्क दिया कि अगर उनको पहले से मालूम होता तो शायद वो ऐसा कर सकती थी। बहरहाल कौन जानता था और कौन ये जानता था कि दार्जिलिंग में राज्यपाल, उस समय के राज्यपाल, अब इस्तीफा देकर वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव लड़ रहे हैं, जगदीप धनखड़ साहब के साथ उनकी मीटिंग होगी, कौन ये जानता था? और वहां पर असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा भी मौजूद रहेंगे। वहां क्या हुआ, कैसे हुआ, कोई नहीं जानता। ममता जी से जब पूछा गया पत्रकारों द्वारा कि ये मीटिंग का क्या मामला था, उन्होंने कहा कटसी मीटिंग है और आई गई बात हो गई। लेकिन जगदीप धनखड़ साहब, गवर्नर साहब उस समय के, वो दिल्ली आए फौरन उस मीटिंग के कुछ समय बाद, और दिल्ली में तीसरे दिन उनके नाम का अनाउंसमेंट हो गया कि वो वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव लड़ने जा रहे हैं। तो दोस्तों, अब हमारा ये कहना है कि ये जो घटनाक्रम है राजनीति के और जो ममता बनर्जी की पार्टी के नेताओं पर जो छापेमारी अब हो रही है, जो गिरफ्तारियां हो रही हैं, क्या इनके बीच में कोई कनेक्ट है?
क्या इनसे किसी भी तरह का कोई मामला है? कुछ नेताओं के बच जाने, कुछ नेताओं के टारगेट पर आ जाने का भी कोई इससे रिश्ता है? हमारे बारे, हमारे पास इसकी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन अटकलें लगाई जा रही हैं, इसकी व्याख्या की जा रही है। तो ऐसी स्थिति में हमारा यह कहना है कि यह महज संजोग नहीं हो सकता जो बंगाल में इस वक्त हो रहा है। और दोस्तों, अब 6 अगस्त को होने वाले उपराष्ट्रपति चुनाव में ममता बनर्जी ने टीएमसी के टीएमसी को ऑब्स्टेन करने का फैसला किया है कि टीएमसी इसमें ऑब्स्टेन करेगी। विपक्ष की साझा उम्मीदवार मार्गरेट अल्वा को समर्थन देने और बंगाल के उन पूर्व राज्यपाल जगदीप धनखड़, जिनसे उनकी कभी पटी नहीं, उनको हराने में जुटने के बजाय अगर ममता बनर्जी और उनकी पार्टी ऑब्स्टेन करने का फैसला कर रही है तो इसका मतलब समझना कठिन नहीं है। कुछ तो दाल में काला है, कुछ तो रहस्य है। आखिर वो कौन सा राजनीतिक फैक्टर है कि विपक्ष के साझा प्रत्याशी को समर्थन देने के बजाय वो न्यूट्रल हो गई? उनका यह कहना भी गलत साबित हो चुका है कि अलवा के बारे में उनसे विपक्ष के अन्य नेताओं ने राय ही नहीं मांगी। दो दो पार्टियों ने, कांग्रेस और सीपीआईएम ने बयान देकर कहा कि उनसे बात की गई थी और कांग्रेस और सीपीएम के इन नेताओं ने साफ शब्दों में कहा कि ममता जी से बात हुई, उन्होंने कहा था कि उनके दिमाग में वाइस प्रेसिडेंट के लिए कोई नाम नहीं है, विपक्ष का जो भी साझा उम्मीदवार होगा वो उसका समर्थन करेंगी। 17 जुलाई को जब अलवा का नाम विपक्ष ने तय जब तय कर रहा था विपक्ष, तब भी उनसे संपर्क की कोशिश की गई पर वो लाइन पर नहीं आई। फिर 21 को उन्होंने ऑब्स्टेन करने का फैसला सुना दिया, यानी 21 जुलाई को। संजोग देखिए, कुछ ही दिनों पहले, अब आप कनेक्ट कीजिए जो मैंने पहले बात कही कि कुछ ही दिनों पहले दार्जिलिंग में 13 जुलाई को ममता जी, हेमंत बिस्वा शर्मा और धनखड़ साहब की साझा बैठक हुई थी और ममता बनर्जी ने, जैसा मैंने पहले से कहा कि उस बैठक को एक रूटीन बैठक, कटसी कॉल वगैरह कहा। बहरहाल हम ये नहीं जानते कि आगे क्या हुआ, लेकिन इसमें एक बात तो जरूर है कि ये जो तीन राजनीतिक शख्सियतें जब मिलती हैं किसी बैठक में तो केवल घोषित एजेंडे पर बात नहीं करती हैं, बल्कि बहुत सारी बातें कर सकती हैं। क्या गारंटी है कि कौन क्या बात कर रहा है और कौन नेता कितना बताएगा, ये भी ये भी वो बताएगा नहीं कि आम लोगों को, क्योंकि जब बैठक कमरा बंद हो तो उस बैठक के बारे में उस बैठक में कौन क्या कहा, क्या बातें हुई, इसके लिए मैं नहीं समझता कि कोई भी तैयार होगा बताने को। तो ऐसी स्थिति में ये जो अभी घटनाक्रम हो रहे हैं दोस्तों, इसको जरूर पीछे के घटनाक्रमों से, खासकर राजनीतिक घटनाक्रमों से जोड़े जाने का अगर कोई प्रयास करता है तो उसके प्रयास को गलत नहीं कहा जा सकता। तो ये जो कहानी है दोस्तों अभी जारी है। 6 अगस्त को, इसी 6 अगस्त को जब उपराष्ट्रपति चुनाव होगा, उसके पहले ममता बनर्जी के जिन मंत्रियों और नेताओं पर ED की छापेमारी हुई है, हो रही है, आगे भी हो सकती है, कौन जाने। तो ये अभी कहना बहुत मुश्किल है कि बंगाल की सियासत में क्या कुछ होने वाला है और क्या घटित होगा, इसका राजनीतिक क्या अर्थ होगा। लेकिन एक बात बिल्कुल साफ है, फिलहाल जो दिखाई दे रही है कि ममता बनर्जी के पास अब दो ही चारा है, या तो वो अरविंद केजरीवाल की तरह, जिनके सरकार के आबकारी विभाग पर जांच बैठा दी गई है और वो गुर्रा रहे हैं, वो अटैक कर रहे हैं सरकार पर, केंद्र सरकार पर और एजेंसियों पर, या तो ममता बनर्जी उस मुद्रा में आकर सीधे मुठभेड़ की मुद्रा में आए केंद्र से और कहें कि उनकी सरकार को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश हो रही है, या फिर वो बीच बचाव का रास्ता खोजें, जैसा कई प्रदेशों में वहां के मुख्यमंत्रियों ने खोज रखा है। तो ममता बनर्जी के पास ऑप्शन बहुत कम है, लेकिन इतना तय है कि वो पहले चुनाव के दौरान जो एक कहा जाता था बंगाल की शेरनी, सियासत की शेरनी, वो रूप शायद दिखाने में अब उनको जरूर संकोच होगा और वो इतना फ्री नहीं महसूस करेंगी कि वो केंद्र सरकार पर और केंद्र की एजेंसियों पर उस तरह से गुर्राएं जिस तरह वो पहले गुर्राया करती थी। और दोस्तों, दूसरी खबर जो इस बार की है हमारी HafteKiBaat में है, वो है कि इस बीत रहे सप्ताह देश के राष्ट्रपति पद के लिए पहली बार, पहली बार एक आदिवासी महिला द्रौपदी मुर्मू जी को चुना गया है। उन्हें हमारी बधाई और देशवासियों को भी। हम आशा करें कि अब देश की 8.6% आदिवासी आबादी पर होने वाले शोषण, उत्पीड़न और दमन पर रोक लगेगी। आदिवासियों के जंगल और जमीन पर बड़े कारपोरेट घरानों के हमलों और खनन व विकास के नाम पर सरकारी जो सहयोग है उससे होने वाले प्राकृतिक संपदा हड़प अभियान पर अंकुश लगेगा।
क्या हम आशा करें कि आदिवासियों को कभी नक्सली तो कभी माओवादी बताकर उनकी जो नृशंस हत्याएं हो, हो, होती थीं या होती रही हैं वो अब नहीं होंगी? संदिग्ध हत्याकांडों की स्वतंत्र जांच की याचिका डालने पर आदिवासी हितों के समर्थक किसी हिमांशु कुमार को अब दंडित नहीं किया जाएगा। और आदिवासियों के लिए आजीवन आजीवन जूझने वाले झारखंड के किसी स्टैन स्वामी की फिर कभी जेल प्रवास के दौरान मौत मौत या यूं कहें व्यवस्थागत हत्या वो अब नहीं होगी। दोस्तों, क्या बिहार के रूपसपुर चंदवा से लेकर छत्तीसगढ़ के बस्तर में आदिवासियों के दमन और जनसंहार की भयावह कथाओं का अब अंत होगा और वे सिर्फ अब इतिहास का हिस्सा होकर रह जाएंगी? झारखंड जैसे प्रदेश में 2018-19 की तरह अब आदिवासी युवाओं पर, यहां तक कि नाबालिगों पर राजद्रोह 124 ए की धारा नहीं थोपी जाएगी। आदिवासियों के लिए सचमुच जनतंत्र का सूर्योदय होगा। उनके नाम पर खोले गए विश्वविद्यालयों के सर्वे सर्वा उच्च वर्णीय कुलीन नहीं होंगे। एक बार पुनः बधाई आदरणीय श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी, भारत के नए राष्ट्रपति के तौर पे आपके चयन के लिए। और दोस्तों, बिल्कुल चलते चलते हमारी आखिरी खबर है, तीसरी खबर कि दिल्ली की आम आदमी पार्टी सरकार के खिलाफ केंद्र की नई मुहिम है। लेफ्टिनेंट जनरल ने मुख्य सचिव की रिपोर्ट पर आबकारी विभाग में जांच के आदेश दिए हैं। आबकारी मंत्री मनीष सिसोदिया हैं, जांच सीबीआई करेगी। वो दिल्ली आबकारी नीति 21-22 के फैसले और क्रियान्वयन जो इंप्लीमेंट जिस तरह से किया गया उसमें कथित धांधली के आरोपों की वो पड़ताल करेगी। केजरीवाल बनाम केंद्र, अब ये मामला बिल्कुल खुलकर सामने आ गया है। दोस्तों, अब देखना होगा कि अरविंद केजरीवाल जो अब तक दूसरे विपक्षी दलों को भ्रष्ट इत्यादि कहा करते थे, अब उन पर जब इस तरह के आरोप लग रहे हैं, यानी उनकी सरकार पर, अब उनकी भूमिका क्या होती है? क्या वो विपक्षी एकता का मतलब आप समझते हैं या समझेंगे, या एकला चलो की नीति पर ही कायम रहेंगे? मैं समझता हूं कि दिल्ली की सियासत या पंजाब की सियासत के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण पहलू होगा कि अरविंद केजरीवाल विपक्ष की राजनीति में अपना किरदार किस तरह निभाते हैं। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।